शान्तं पदमासनस्थं शशिधर मुकुटं पूँच वक्त्रं शूलम् वज्रम् चखडगम् परशुम् अभयदम् दक्षिनांगे वहन्तम् नागम् पाशं चघंतां दमरुक सहितं सांकुषं वामभागे नानालंकार दिप्तम् स्वकिक मनिभं पार्वतीशं नमामे पार्वतीशं नमामे ओम हार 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 महाजें हार धे तारणहार धे तारणहार शंकर तेरी जैजैकार तुझे बंदन बारं बार शंकर तेरी जैजैकार धे तारणहार तारणहारर तारणहार देवों में महादेव तुम ही हो अंग बभूती धारी देवों में महादेव तुम ही हो अंग बभूती धारी जो तिर में तेरी आरती जो करें विपदा टारे सारी विपदा टारे सारी तू सारे जग का अदार शंकर तेरी जैजैका हे तार्णा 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 जटा भुजंग पिंगला सुरत्वना मनी प्रभा कदंब कुंकु मत्रवा प्रलित दिग्वधू मुके सहस्र लोचन प्रभुत्य शेश लेख शेखर प्रसून धूली धूरणी धूसरांगरी पीठबू भुजंग राज मालया निभद जाट जूट कश्र ये चिराय जाय ताम चकोरवंद शेख रहां ये तारखार शंकर तेरी जय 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 खार तुझे बंदद वारंबार शंकर तेरी जय जय खार शंकर तेरी जय जय खार ये तारखार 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 भूत नात तू कितना भोला लगता है दिक्रा बूत नात तू कितना भोला लगता है दिक्राysis खी भूबन पती खोल दे लोचन नाचो तांड बताल पर जुल्म का करसार शंकर तेरी जै जैकार शंकर तेरी जै जैकार हे तारणखार तारणखार शंकर तेरी जै जैकार तुझे बंदद बारंबार शंकर तेरी जै जैकार आज राज की जए राज नेशद राज की जए राज नेशद राज की जए कौन भाई पुशकर तुम इन भगवावस्त्रों में क्या बात है भाई तीन चार दिनों से तुम आर्दि में भी नहीं आये थे महल का मोह छोड़ कर वन की राह जा रहा हूँ वन की राह पर? क्या दुख है भाई? दुख दुख तो किसी बात कर नहीं भाई आप अपने भंडार में से खुले हाँ से दान धर्म करते हैं चारों दिशाओं में आपकी जैजैकार होती है आपकी कीरती फैलती है आप पुण्य कमा रहे हैं आप ओ ये बात है तो राज्य तुम्हें सौब देता हूँ भाई नहीं बड़े भाई सिंगहसन पर बड़ा भाई ही शुभा देता है तो आधा राज्य तुम समाल लो धर्ती माता के टुकले करने का विचार भी करें तो हम राजा कैसे तो मेरे भंडार में इसे जितना धन चाहिए ले लो दान धर्म तुम करो नहीं भाई मुझे पुण्य खरीदना नहीं है कमाना है आज तक मैंने सिर्फ प्रभु भक्ती की अब तब करके प्रभु को प्राप्त करना है आप मुझे आशिरवाद दो भाई अरे पुषकर महल का त्याग करके वन में जाने के लिए किस मों से आशिरवाद दो भाई जब सर्वस्व का त्याग होता है तभी प्रभु की प्राप्ती होती है मैं महल का त्याग कर रहा हूँ प्रभू को पाने के लिए इसके बीच ना आओ भाई मुझे आशिरवाद दो आरे पुछकर भाई तुम्हें मेरा आशिरवाद है आशिरवाद है दम्यंति बहेँ आपने कुछ सुना तुम कुछ कहो तभी सुनोंगी न महराणे जी आपको सुयम्मर करना चाहती है कह देती हूँ मैं भी तुम्हारे साथ ससुराल आँगी मैं तुम्हारे बिना नहीं रहूँगी तो तुम्हारी ससुराल कौन जाएगा हमसद क्या पागल की तरह हस्ती रहती हो, मैं तो शादी ही नहीं करूंगी, यह दम्यनती बहन ही मेरे लिए सब कुछ है, मैं आउंगी हाँ हाँ, हाँ, आना, आना, बस, पर तुम यही कहने आई हो यहाँ नहीं, मैं तो ये पूछने आई हूँ कि किसको वर्वाला पहनाओगी, ये सुन्दर सी परी किस काज़कुमार की रानी बनेगी? प्रणाव मुनिवर, आयुश्मान भावर राजन, मुनिराज, इस आयुका में क्या करूँ? क्यों राजन, किसी दूविधा में लग रहे हो? भाई पुषकर वन्वाज जा रहा है, सब को छोड़ कर जा रहा है, ये महल सुना लग रहा है वैसे तो इस राजजी की रानी बगेर, इस राजजी का सिंहासन कितना सुना लगता है? बोलो नारायन, नारायन, मेरी बात मानो और तुम विवा कर लो विवा? हाँ, इस राज जी को रानी मिलेगी, ये सिंघासन शोभित होगा, इस महल की शूनिता दूर होगी उसमें भी जो सुलक्षनी पत्नी मिली, तो तुम्हारा संसार सुखी होगा और अगर कोई कैकई मिली, तो तुम्हें प्रभु भक्ति करने का मन होगा और इसी बहाने प्रभु की प्राप्ति होगी नारायन, नारायन मुनि राज, आप विवा क्यों नहीं करते? अरे हम जैसे ब्रह्मचारी अगर विवा करेंगे, तो तुम्हारे जैसे राजा क्या मनजीरा बजाएंगे? वैसे मेरी छोड़ दीजिये और अपनी कीजिये राजन, नारायन, नारायन मेरे भाग्या में भगवान ने नचाने कौन सी करन्या लिखी होगी? प्रित्म को बताओं तेरे रूप के कहानी, वो बन गए है तेरे दिवानी जैसे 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 लंबी ना घर्वे, तिरी आनिन में मोर ना चरे जैसे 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 लंबी ना घर्वे प्रेमी जवान हो गुरे गुरे गाल हो अंगे से अंग लग दिल में उमंग हो मेरे सूनी से सजाए मनवा में आग लगे प्यार है प्यार करू रे के मेरे मनवा में मोर ना चरे तिरी आनिन में मोर ना चरे जैसे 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 नंबी ना घर्वे अंखों में चांदोर सूरज कवास होए अंधेरी रात में साजन मेरे सद होए मेरे मनवा में क्या है गोई ना ये जाने सोजन के साथ रहू रे के मेरे मनवा में मोर ना चरे तिरी आनिन में मोर ना चरे जैसे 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 नंबी ना घर्वे डोले वो ऐसे जैसे हीरन के चाल होए बड़ा है जुशिला बड़ा ही धाल होए मेरे सपनों का साहिब बने वो अरे मानों बाकी है जीखे है मेरे मनवा में मोर ना चरे मेरे मनवा में मोर ना चरे कौन हो आप? मुझे नहीं जानती मैं गली हूँ तो मैं अपने साथ ले जाने आया हूँ ले जाने? कहां? अपने महल में तुम्हारा रूप मेरे हिर्दय में बस गया है मैं तुम्हारे साथ विवाह करूँगा और तुम्हें जगत की रानी बनाऊंगा क्षमा कीजे प्रभू मैं चाहू तो तुम्हें इसी वक्त घसीट कर अपने महल में ले जा सकता हूँ तो तुम भी इतना अभिमान ना करो कली, शैतान भी सती की इच्छा बगैर उसे स्पर्श नहीं कर सकता ऐसा, तो देखता हूँ कौन रोकता है मुझे तुम्हें रोकेगा मेरा प्रभू, मेरी मा जगदंबा, मा अंबा भवानी, जै अंबे जै अंबे मा अंबे, आपने मेरी लाज रखी, ऐसे ही हमेशा रखना मा पुन्यस्लोक नैशद राज, महराजा नल राज की, जै महराज, दो व्यापारी फर्याद ले कराए है क्या फर्याद है इनकी? महराज, मैंने मेरी जमीन का टुकड़ा इस सेट को बेचा था, इसने इसकी कीमत भी चुका दी थी सच बात है गृपानाथ, उस जमीन पर हमें मकान बनवाना था, उसे खोदने के समय पर स्वन मुद्राओं से भरा ये कलश निकला, ये कलश लेकर मैं इन्हें सौपने गया, पर ये स्वीकारने से मना कर रहे हैं गृपानाथ तो मना ही करूँगा न, सेथ ये जमीन आपने खरीदी, मतलब इस द्रव्य के मालिक आप ही हुए न नहीं, इस जमीन के मालिक आप थे, इसलिए ये धन आपका है, मुझे तो ये अचानक मिला, इसका मालिक मैं नहीं हो सकता ओ, तो ये हडपने के लिए नहीं, बलकि एक दूसरे को देने के लिए जगड़ा हो रहा है, ऐसा करो, आधा आधा बाट लो शमा कीजे महराज, जो मेरा नहीं उसमें मैं भाग नहीं बन सकता मेरे लिए ये संपत्ती पाप के समान है आप लोग धन्य है सिठो, आप जैसे पुन्यशाली लोगों से ही ये राज्य जीवित है, इसमें मैं क्या नियाय करो, हाँ, सुझाओ जरूर दे सकता हूँ, इस द्रव्य का दान, धर्म और पुन्य के लिए उपयोग कीजे, सेवा में घर्चो यही असली संपत्ती है ऐसा ही करेंगे महराज, बोलो पुन्य अशलोक नशद राज, महराज नल्राजा की, जै, महराज नल्राजा की, जै, महराज नल्राजा की, जै, नारायन, नारायन मुनिवर, प्रणाम मुनिवर कल्यान मस्तू राजन, आपको शोबा दे और इस सिंगासन की शोबा बढ़ाए ऐसी ये कन्या, मैंने देखी है कौन है वो? भीमक कन्या, दम्यंती कैसी है मुनिवर? कैसी है? ये बताने के लिए तो शब्द भी अधूरे पढ़ेंगे प्रोहिजी फिर भी सुनिए ये मस्त मस्त हाथों वाली मन हर लेने वाली लगने लगाने वाली है वो लाजवनती है सुन्दरी चतूर चित रीत जानने वाली भीमक की पुत्री जिसका नाम दम्यंती है सुन्दरी चातूर चीत रीत जानने वाली विमक की पुत्री जिसका नाम दमे अंती विमक की पुत्री जिसका नाम दमे अंती चोड़ दो चोड़ दो मुझे चोड़ दो मुझे अरे तु मानुओ की भाषा बोल सकता है हाँ मैं मा स्रसवती का वाहन हूँ छोड़ दो मुझे नहीं छोड़ूँगा नहीं छोड़ूँगा तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा तो मेरे उध्यान की शोभा बर जाएगी पर मेरी हंसनी मेरी राह देखती होगी मेरे विरह में रो रो कर सर पटक पटक कर अपनी जान दे देगी तुम्हें शाप देगी और तुम्हारे भागे में भी ऐसा ही विरह आएगा दोस्त ऐसी विरह में कब से भुगत रहा हूँ मैंने एक भी बार उसे नहीं देखा सिर्प मुनिवर के मुख से उसका वर्णन सुना है उसी वक्त उसी दिन से उसके बिना मन कहीं नहीं लगता दिल उससे मिलने के लिए बेचैन है उसके बिना जीवन अव्यर्थ लगता है कौन है वो कन्या? भीमक राज की पुत्री, दम्यन थी नैशद राज, तुम्हारा मिलन मैं कराऊंगा तू? हाँ, और इस तरह अंजाने में हुवे पूरुजनम के पाप का प्रायश्चित करूंगा पाप? पुनरजन्म? प्रायश्चित भाई? हाँ, उस जनम में मैं मानव था मेरा नाम था वासू, वो बरसात की रात थी मैं जंगल की रा से गुजर रहा था अरे भाई, कोई है? अरे कोई है? कौन हो भाई तुम? मुसाफिर हूँ भाई, मेरा नाम वासू है आज की रात मुझे आसरा चाहिए, दोगे? आसरा? अगर आपको कोई तकलीफ हो तो… नहीं नहीं भाई, तकलीफ कैसी? देखो, मेरी गुफा बहुत छोटी है इसलिए इसमें दो ही लोगों की जगह है हम दोनों में से किसी एक को बाहर सोना पड़ेगा ने, ने, मैं बाहर सो जाओंगा मतलब? मैं और भाई इस गुफा में अकेले? तुमने इसे भाई कहा न? देवर और भाई का संबंद मा बेटे जैसा होता है तुम चिंता मत करो अंदर चलो खाना खाओ और आराम से सो जाओ ये क्या? तुम तो पूरी तरह भीग गए हो आपका बहुत बहुत आभार भाई स्वामी! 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 क्या हुआ? क्या हुआ भाई? भाई, रात को ये बाहर सो गए थे जरूर किसी जंगली जानवर ने मार दिया हो गए ने मार दिया भाई, ये सब मेरे ही कारण हुआ अगर मैं यह नहीं आय होता तो दोश के से दू भाई तुम्हारे आने को ये मेरे भागी को पर मैं उनके बिना चीह नहीं सकती मैं उनके बाद सती हो जाँगी सती इन दोनों की मौत के लिए तुही जिम्मेदार है वासु तेरे कारण इन पती-पत्नी में वियोग हो गया हाँ, इस काल में मौत का कारण मैं ही बना हूँ अंजाने में हुए इस पाप का मैं प्रायश्चित करूँगा और इसी चिता में कूद कर अपने प्राण स्यागूँगा भाई, भाबी, इस जनम में मैंने तुम्हें अलग कर दिया लेकिन अगले जनम में मैं तुम्हें जरूर एक करूँगा मैं तुम्हें जरूर एक करूँगा भाई जाए भोलानात और मैं उस दहकती चिता में गूत पड़ा इस जनम में तुम नैशद राज नल बने तुम्हारी पत्नी भीमक कन्या दम्यंती बनी और मुझे ये हंस का देह मिला मैं मा सरस्वती का वाहन हूँ पर अपनी हंसनी के प्रेम में मैं एक दो बार अपने कर्तव विसे चूका और दंड के रूप में मा सरस्वती ने मुझे इस मृत्ति लोक में भेजा तुम्हें कभी माफ नहीं करेंगी भाई करेंगी नैशद राज जब मैं मिर्तिलोक में कोई अच्छा काम करूंगा, तब मा स्वैम मुझे अपने चरणों में स्थान देंगी मैं तुम्हें और डम्यंति को मिला दूँगा, पूर जन्म के मेरे पाप का प्रायश्चित करूंगा और मा सरस्वती के चरणों में पुनह स्थान प्राप्त करूँगा नेशद राज आप अपने राज्जी में जाईए और मैं जाता हूँ दम्यंती से मिलने मादवी, अपनी बारी तो पूरी कर, चुप कर सुना हमारे उद्यान में ये किसकी आवाज हमारे नेशी उद्यान में परपूरुष कैसे आ सकता है, ये शायद हमारा ब्राम होगा नाल, नाल, नाल ये ब्राम नहीं मादवी, जरूर कोई है तुम उस तरफ देखो, चल मादवी देखो बेन, कितना सुन्दर हनस है, यही बोलता होगा नाल प्रभू का स्मरन करते हैं, वैसे एक ही नाम बोले जा रहा है कौन है ये नाल? इससे हैं पुछिए चलो पकड़ते हैं मतलब हाथ नहीं आओगे ओ प्रभू, हाथ में कमल लेकर फसाया और पकड़ लिया कहां ले जा रही हो मुझे? छोड़ दो, छोड़ दो मुझे ऐसे नहीं छोड़ूँगी पहले मुझे बता, कौन है? जिसका नाम तुम रटे जा रहे थे? हमारी कन्या को पर पुरुष में इतनी रूची नहीं लेनी चाहिए एक तो हमारी खेल को भंग कर दिया, उपर से रुआप दिखा रहे? कबसे तो खुदी रटे जा रहा था? परना हमें क्या? हाँ हाँ, कहो ना, कौन है ये नर्व? नहीं बताओंगा, इन शिपकलियों के होते हुए एक भी शब नहीं कहूंगा चुप करो, चलो, मेरे कक्ष में चलते हैं, माधवी अपनी बारी पूरी करो कौन जाने क्यों, पर अभी इतना धीरच नहीं मुझ में मन करता है, सब कुछ जान लू तुमसे जब आप तो भाई, कौन है ये नर्व? ऐसा क्या है उसमें, कि तुम उसका नाम बार बार रटे जा रहे थे? क्या है? तो सुनिए दम्यंती बहल मुखने क्यों तो चांद से सुन्दर कैसे करूँ बकान अदर की क्या मैं बात करूँ वो कमल से भी सुन्दर है विशाल वज्र जैसी चाती आँखे लाल मलाल हाथ में है असीम ताकत सूरज उगता भाल मन में सोच के दुश्मनों के बच गई हाखाकार ये है बो नल नरों में सुन्दर काम देव अबतार हादेवी काम देव अबतार रुक्यों गए भाई बोलो और बोलो इनके बारे में ऐसे शब्द बोलो कि इस चित्र में प्रान आ जाए और ये आखें उनके दर्शन कर सकें बोल हन्स भाई तुम्हें मोतियों का चारा दूंगी क्या बोलू मेहन अब मेरे पास शब्द ही नहीं मेरा एक काम करोगे भाई नैशद राज को संदेश दे देना कि ये दम्यंती भीमक कन्या उन्हें अपना ये दिल दे बैठी है उन्हें दिल से अपना मान चुकी है ये मतलब तुम भीमकन्या से मिले मन की बात की हाँ और उसमें ये कहा कि वो मुझे अपना हिर्दे दे बैठी है हाँ नाशद राज और साथ में ये भी कहा है कि उसका स्वयमवर होने वाला है आपको उसका निमंतरन अवश्य मिलेगा आप उसमें जरूर आईए नहीं तो नहीं नहीं अंस मैं जरूर आऊँगा पर अभी तो स्वयमर के लिए बहुत दिन बाकी है कैसे बीटेंगे ये दिन मैं कब दम्यंथी को देखूंगा दम्यंति, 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 क्या बात है मुनिराज, आप जैसे ब्रम्बचारी के मुख से नारायन के नाम के बदले दम्यंति का नाम? अरे, संपरात काल में, अर्थात, आज कल पrittवी लोग पर सभी के मुखों से एक ही नाम सुनने को मिलता है, दमयंती, दमयंती. परन्तु वो किसलिये? अरे दमयंती का सुवेंबर होने वाला है, अनिक राजवीर उनसे विवाग करने के लिए आतो रहे हैं, कितने तो सुवेंबर की आतुरता पूर्वक रहा देख रहे हैं, और कितने राजवीर तो काला सफेद कर रहे हैं। काला सफेद कर रहे हैं। आने वाले हैं स्वेंबर में दम्यंती से विभा करने नहीं नहीं है तो फिर जैसी आपकी इच्छा नारायन नारायन बाकी दम्यंती है देवों में शोबने जैसी मैंने तो अनेक देवियों के दर्शन किये हैं पर उनमें ये दम्यंती अध्भुत है अजोड है अजोड बोल नारायन नारायन जो आपकी इच्छा ही नहीं है बाकी एक बात समझ लीजे मानव को मौत है पर आप देव लोग तो अमर हो इसलिए दम्यंती आप में से किसी एक को वर्माला पहना कर अपना स्वभाग अखंड रहे ये तो चाहती ही होगी पर नारायन नारायन आप लोगों क आप स्वेंबर में उपस्तित हो और दम्यंती अपनी वर्माला किसी और के गले में पहनाएगी तो आपको धर्ती में समाजाने का मन करेगा अरे पाताल में प्रवेश करना पड़ेगा नारायन नारायन ये भी सत्य है तो एक मार्ग है कहो तो बताओं कौन सा नारायन नारा पर इस कारे के लिए नैशिद राज को मनाने का कारे आपका मेरा नहीं अवश्य मनायेंगे मुनी राज फिर तो जो नारायन नहीं देखा वो ये नारद देखेगा नारायन नारायन अभी एक बात बताता हूं इस पूरे प्रसंग में कली राज से बच कर रहिएगा नारायन ना रायन। कली? हाँ इंद्र देव, मैं भी दम्यंति को अपनी रानी बनाना चाहता हूँ और अगर वो किसी और को वर्माला पहनाएगी, तो मैं उस दमपत्ती को सुखी नहीं रहने दूँगा आपकी धमकी से डर कर हम स्वयंबर में भाग नहीं लेंगे ऐसा अगर आप मानते हैं, तो यह आपकी भूल है देव, हम जरूर स्वयंबर में जाएंगे और देख लेना कि दम्यंति किसे वर्माला पहनाती है महराजा नल राज की जे ने सदराज, ये दान हमें नहीं चाहिए क्यों? हम में वचन दो कि हम जो मांगेंगे, आप वो अवश्य देंगे महात्माओ, प्रभू दर्बार में मेरा हमेशा यही प्रेतन रहा है कि मेरे दर से कोई खाली हाथ वापस न जाए फिर भी अगर आपको विश्वास न हो, तो मैं वचन देता हूँ आप आग्या दीजे हम विवाह करना चाहते हैं महात्माओ, साधू वस्र उतार कर संसार बसाना चाहते हैं प्रभू को भूल कर पत्नी चाहते हैं भक्ती भुला कर भोग विलास में डूबने की इच्छा जागी है हाँ राजन और हमारी नजर में एक कन्या भी है हमारी यही इच्छा है कि आप उस कन्या से मिलो और उसके सामने हमारी ऐसी प्रशंसा करो कि वो हम में से एकसी विभा करने के लिए तयार हो जाए बोलो, करोगे हमारे ये काम अवश्य करूँगा, वचन में बधाओ पर सबसे पहले आप ये बताईए कि आप कौन है क्यों? आपकी मांग से मैं समझ गया हूँ कि आप सच्छे साधू नहीं है फिर भी क्यों? हम कौन है या आप किसलिए जानना चाहते हैं? आपको पूर्ण रूप से जाने बिना प्रशंसा संभव नहीं होगी ठीक है राजर कौन? देवादिदेव, इंद्रदेव, वरोनदेव, अगनीदेव, यमराज आप सभी मेरे आंगन में पधारे मेरे आंगन को यात्रा का धाम बना दिया कल्यान हो, तो बोलो ने सत्राज अभी तो कन्या मिलेगी न, अभी तो मेरी प्रशंसा करोगे न देवादिदेव, आपको कौन नहीं जानता फिर भी आपकी इच्छा ही मेरे लिए आग्या है कौन है वो भागेशाली कन्या भीमक कन्या दम्यनती क्या? उसका स्वेंबर होने वाला है और हमारी इच्छा है कि वो हम में से किसी एक को वर्माला पहनाए पर देवादिदेव, भीमक कन्या के महल में मैं परपुरुष किस तरह जा सकता हूँ? हमारी तरह, साधू के रूप में साधू महराज मुझसे क्या काम होगा? चल योगी राज विराज ये जल्पान करेंगे? आवशक्ता नहीं है फलाहार? उसकी भी आवशक्ता नहीं है मैं अभी देवों का दूद्पन कराया हूँ आज्या कीजिए आपके स्वयंबर में यम देव, वरुण देव, अगनी देव और देवादी देव इंद्र पधारेंगे उनके चरंसपर्ष से स्वयंबर पावन होगा यम देव मतलब मृत्यू के देव जीव मात्र पर उनकी सत्ता है हर एक जीवे वो समाय हुए है हिर्दय की धड़कने यम देव के अधीन है आपका कथन सत्य है जहां वरुण देव मतलब जीव, जीवन का मुख्या आधार वायू और जल के स्वामी जन्म जन्मांतर तक साथ देने वाले ऐसे देव जिनसे धर्ती पर सुखाता है सम्रिद्धी आती है उनकी महिमा मैं जानती हूँ योगी राज और अगनी की महिमा तो आप जानती ही है काच के टुकडे को हीरे का स्वरूब देती है पवित्र बंधन में बांधने वाली यग्यों में स्थान पाने वाली पंच तत्तों में से आवशक तत्व यही उसकी पहचान है जानती हूँ योगी राज परंतु और इंद्र वो तो देवाधी देव हैं देवों के भी देव त्रलोक के स्वामी सम्रिद्धी के स्वामी उनके आंगन में कल्प विक्ष है जो मांगो मिल जाता है ये स्वाभाविक है परंतु आप ये गुनगान मेरे सामने क्यों का रहे हैं ये चारों देव आप से विवाह के लिए उस सुख हैं तो उनसे जाकर कहिए कि भीमक करन्या दम्यंती ने एक मृत्यू लोग के मानव से मन ही मन विवाह कर लिया है मृत्यू लोग के मानव से मानव को तो सिर्फ मौत मिलती है जबकि देव तो अमर है उससे विवाह करके आपको क्या लाब होगा उनसे विवाह करके अमरत्व प्राप्त करने के बजाए अपने मनमीत के साथ की मौत मुझे ज्यादा प्यारी है आप नहीं जानती है देवी कि यदि प्रभू ने कल्प व्रिक्ष से अपनी इच्छा व्यक्त की तो कल्प व्रिक्ष आपको उनके पास ले जाएगा उससे पहले तो मैं नदी में कूद कर आत्महत्या कर लूँगी तो वरण देव पानी में ही रहते हैं वो आपसे विवा करेंगे मैं अगनी स्नान करूँगी तो अगनी देव मिलेंगे मैं विश्पान करूँगी तो जिस पल आपकी जान जाएगी उसी पल आपको यमदेव मिलेंगे मैं इस जनम का त्याग करूँगी तब करूँगी और जब तब सफल होगा तो स्वर्ग के मुनी को पाएगी तेवधी देव इंद्र आपको इंद्रासन पर बिठाएगे मतलम मृत्यू के बाद भी आप इन में से किसी न किसी देव को पाएगी इससे अच्छा आप अभी सही निर्ने ले लीजिये न जन्म जन्मांतर तक सती का एक ही पती होता है योगी राज और स्वयम ब्रह्मा, विश्नू, महेश भी आएगे तो भी मेरा ये निर्ने अटल है आपको तो देवों का भी भाय नहीं है तो कौन है ये मृत्यू लोग का मानव कौन है? अभी मेरे सामने योगी रूप में खड़े नैशद राज, आप दूत, तुम वैदर्वराज से अजुध्या तक की एक दिन की यात्रा करने के बाद बहुत ठग्य होगे तुम दो-तीन दिन तक हमारे महमान हो हमारी महमान नवाजी स्विकार करो अजुध्या देखो और फिर वापस जाना जी महाराज और वैदर्वराज भीमक से कहना कि स्वेमबर में हमें आमंतृत करने के लिए उनका बहुत-बहुत आभार हम दम्यंती के स्वेमबर में जरूर अपस्तित रहेंगे रही है झालेईईग झालेईग। दम्यंटी दम्यंटी क्यों रुख गई बेटी नारायन नारायन इंद्र कुँ असली नल्च समझ के दम्यंटी वर्माला पहना देगी वरुन दे आप तो देव हो, शक्तिशाली हो कुछ शाप वाप देदो वरना दम्यंटी हाथ से गई समझो नारायन नारायन इंद्र देव आपका मुख बिल्ली का हो जाए इसलिए अगनी देव आप भी वरुन देव का अनुकर्ण कीजिए और श्राप दे दीजिए नारायन नारायन वरुन देव आपका मुख श्वान का हो जाए श्राप देदू मुख किस लिए अरे यम्राज जी देवी दम्यंती अगनी देव को नल समझ रही है नारायन नारायन अगनी देव आपका मुख कधे का हो जाए देव राजंदर देव आप भी कुछ कीजिए नहीं तो यम्राज जी जीत जाएंगे यम्देव तुम्हारा मुख बंदर का हो जाए नारायन नारायन देखो देवियों मानव कन्या के महो में तुम्हारे देवताओं को कैसे कैसे रूप धारन करने पड़ रहे हैं ये तो जो नारायन ने नहीं देखा वो नारद ने देखा और जो नारद ने देखा वो आपको बता दिया नारायन नारायन हम तो आशिरवाद देने आये थे दम्यंती यही असलिन राज है रुको ये हमरा अपमान है अपमान? हाँ दम्यंती ने हमारी तरफ एक नजर करके देखा भी नहीं रुकी नरशद राज के सामने इस कार्थ ये हुआ कि वो नरशद राज को पहले से ही पसंद करती थी हाँ एउध्यापती तो फिर ये स्वेंबर रचाने का नाटक किस लिए? आमने सामने यहां आने का आमन्त और किस लिए? हम सब का अपमान करने के लिए? हम ये अपमान नहीं सहेंगे हाँ अभी जो इस स्वेंबर में नैशद राज को वर्माला पहनाई जाएगी तो यहां खोन बहेगा खोन हाँ हाँ नहीं नहीं राजाओं प्रभु के चरणू की कसम आप सब का अपमान करने का विचार तो हम सपने में भी नहीं कर सकते मैं आप से हाथ जोडता हूँ आप सब शान्त हो जाएए शान्त? भीमक राज तो अपनी बेटी से कहिए कि नैशत राज के सिवाए और किसी को भी पसंद करे ये नहीं होगा नैशत राज को मैं अपना पती मान चुकी हूँ तो यहीं मिटा देता हूँ मैं तुम्हारा सवभात चस्त्रों का खेल मुझे भी खेलना आता है अयोध्यापती पर जहां महमान बनकर आए हो न वहाँ मौत का खेल नहीं खेलते मौत का डर आपको लगता हो तो चले जाएए स्वेंबर छोड़कर बाकी आपके गले में तुम्हें वर्माला नहीं पहनाने दूँगा ऐसा अयोध्यापती पहला वार तुम्हारा तो आप भूल देहें नैशद राज इस रिदुपंड का वार मतलब मृत्यों का वार ये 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 मेरा हाथ रुक्यों गया कि अधियों को पाने के आपकी इछा नहो तो चले जाए यहां से बेटी दम्यन्ती वर्माला पहनाओ बहन बहन भाई तुम? आज आप दोनों एक हुए मेरा कार ये पुरा हुआ देवी सरस्वती प्रणाम हंस आज तुम अपने शाप से मुक्त हो गए मैं तुम्हें लेने आई हूँ बहन पूर जम का मेरा पाप धुल गया कोई संकट आए तो अपने इस भाई को याद करना मैं जरूर हाजिर होँगा अभी मुझे आज्या दो जाओ भाई बेटी दम्यंती मैं यम देव तुम्हें वर्दान देता हूँ कि तुम्हारे हाथ अमृत पूर्ण होंगे तुम्हारे स्पर्ष से मृत देह में भी प्राण आ जाएंगे नैशद राज मानाव कन्या के मोह में हमने आपको ही दूद बनाया आपका ही रूप धारण किया बदले में और मैं आपको क्या दूँगा पर मैं अगनी देव आपको वर्दान देता हूँ कि मुझे याद करते ही मैं प्रकट हो जाओंगा नैशद राज मैं वर्ण देव मैं तुम्हे वर्दान देता हूँ कि मुझे याद करोगे तो सुखा व्रेक्ष भी हरा भरा हो जाएगा और मांगने पर ततकाल जल मिलेगा प्रणाम देवादी देव इंद्र नैशद राज मेरा वर्दान है कि मुझे याद करते ही चाहे तुम जहां रहोगे तो भी तुम एक ही दिन में सौ जीवन का रस प्राप्त कर सकते हो ओ जीओ बेती छोड़ चनी माईका कोई भले हो गरीब घर की कोई भले ही हो अमीर घर की माईके का घर छोड़ के बेती चली जाती ससुरा बेती छोड़ चली माईका ओ जी ओ बेती छोड़ चली माईका रोते सारे सगे सबंदी रोते मां और भाः अरे रोते सारे सगे संबंदी रोते मां और भाः महलों में भी छाई उदासी उदास हुए सब लोग आँखों से आंसु बहे से कैसे कहें हाया बेती छोड़ चली माईका ओ जी ओ बेती छोड़ चली माईका रत को हांकने वालो सुन लो दीरे दीरे हांको मेरी बेती रस्तों के गड़ों में गिर ना जाए रेशम की शैया पर उचली पली बड़ी बड़े गर में बेती छोड़ चली माईका ओ जी हो बेती छोड़ चली माईका सुरज तपे तो बायू देब तुमें ठंडक को पहुचाए बेती की बिदाई का दुख कैसे हम सहेंगे माई जाने बेती का दुख वो भी उई थी पराईक दिन छोड़ चली माईका ओ जी हो बेती छोड़ चली माईका मुरे राज दूसरे के कले में वर्माला पहना कर तम्यंती ने मिला अपमान किया है। इस अपमान का बदला मैं अवश्य लूँगा। उसके मुलायम हाथों में लोहे की सक्त जंजीरें अवश्य पहनाओंगा। अब तम्यंती होगी और मैं होगा। तब तो जो नारायन ने नहीं देखा वो ये नारत देखेगा। और जो नारत देखेगा वो पूरा विश्व देखेगा। नारायन, नारायन। यारायन, यारायन, नारायन ब metabolic्स्र clear, ब Tilience यारायनbak लेखेगा, यारायन पुरोही जी पुरोही जी आओ माधवी आओ हाँ महराज यहां आये थे आज तो बहुत सवेरे आये थे क्या हाँ आज चरे तो मुझे इस बात का है कि महराज के विवा को पूरे पंद्रा वर्ष हो गए बाल बच्चे हो गए पहली कन्या और फिर पुत्र पहले देवी को साथ में लाते थे अभी बच्चों को भी साथ में ले आते हैं आज महराज नियम से चुक गए देवी की तबियत तो ठीक है ना हाँ तो फिर महराज के लिए क्यों प्रश्ण तो ये है कि वो है कहां यही पूछने के लिए रानी मा ने भेजा है ओहो मैं भी नहीं जानती वो सवेरे ही उठकर कहां चले गए ऐसा करो तुम थोड़ा खा लो नहीं नहीं मैं पिताजी के बेना नहीं खाऊंगी नहीं नहीं खाऊंगा ऐसे जिर्द नहीं करते बेटा तुम्हारे पिताजी किसी काम में होंगे मैंने संदेश भेज दिया है वो आएंगे तब तक तो माधवी आ गई माधवी उनकी कोई खबर मिली नहीं महाराज मंदिर तो गय थे फिर कहा गई ये कोई नहीं जानता पुरोहिज्जी को भी पता नहीं तो तो फिर कहा गए होंगे वो हर-हर महादेव महादेव हर क्यों भाई किस चिंता में हो चिंता तो बहुत बड़ी है पर मैं तो किसान हूँ खेत उगाना है सिचाही करनी है पर आज सुबे ही मेरा एक बैल अचानक मर गया अब तुम ही कहो एक बैल से खेती कैसे करूँ मैं तो एक काम करो कहीं से एक मांग ले आओ कहां सिला सिचाई के मौसम में किसे बैल नहीं चाहिए तो खरीद लाओ इसमें दो-चार दिन तो लगेंगे ही सिचाई तो आज कल में ही हो जानी चाहिए नहीं तो इस साल खेत बंजर हो जाएगा तो एक काम करो, दूसरे बैल की जगा है मुझे जोद दो तुम्हें? हाँ, जितना ठीक लगे महंता न दे देना तुम्हारा काम हो जाएगा और मुर्या पेट भी भर जाएगा नहीं, मुझे ये नहीं होगा इतना उपकार करो भाई, उपकार करो सोच क्या रहे हो ठीक है, चल भाई आपका बहुत-बहुत उपकार मा, मा, क्या हुआ, मा लग रहा है जैसे कोई मुझे से किसी तरह की मजदूरी करवा रहा है हर रहा देवी आ गए आप पर इतनी सफेरे चले कहां गए थे हस क्यों रहे हो सारा दिन चिंता में बैठी थी मैं बच्चे भी पूछ रहे थे घर आकर भोजन भी नहीं किया अब जाकर सोई है ये किसी को भी बिना बताए कहां चले गए थे आप प्रजा का सुखदुख देखने गुप्त वेश में कभी-कभी निकलना पड़ता है देवी हां राजा का ये फर्ज है पर आपने पुरा दिन किया क्या आप तो सती हैं आप ही कहती है न कि पती और पत्नी की दे भले ही जुदा हो पर प्रान एक है जो तुम सच में सती हो हमारे प्रान एक है तो जो मैंने किया है वो तुमने जरूर अनुभो किया होगा अगर तुम बताओगी कि मैंने क्या किया है तो तुम असली सती हो मेरी परीक्षा ले रहे है स्वामी मेरे सती होने पर आपको विश्वास नहीं? नहीं, नहीं, देवी, मैं तो सिर्फ मजाग कर रहा हूँ. कहीं ये मजाग महेंगा नपढ़ जाया, स्वामी. पर आपको परिक्षा लेने का अधिकार है. बताओं, आपने क्या किया? आपने पूरा दिन कड़ी महनत की है. भार उठाया है. ठोकरे खाई हैं. बहुत वेदना हुई होगी न, देवी. हुई थी, स्वामी. परंतु आपके हाथों का स्पर्श हुआ. और सारी वेदनाएं दूर हो गई. देवी, देवी, मुझे एक्षमा कर दो. मैंने जो कुछ भी किया, वो तुम्हारी परिक्षा लेने, या तुम्हें वेदना पहुचाने के लिए नहीं किया, बल्कि एक राजा का फर्श समझ कर किया. जानती हो नशद राज. देवी, प्रजा की सुक दुख के लिए, कभी कभी स्वयम के सुक दुख को भूलना पड़ता है, देवी. हाँ, आप भूखे होंगे ना? आप भी तो भूखे होंगी ना? आपकी राहा देख रही थी. देवी, बुज़ुर्गों की विरासत में मिला तो रोज खाते हैं. आज मेहनत की खाने का विचार है. बोलो, मेरे हाथों से बनाया भुजन खाओगी? पती बनाये और प्यार से खिलाये. ये कौन सी पती नहीं चाहेगी, स्वामी? आग किस तरह जलाएंगे, स्वामी? देवी, हमारे विवाह के दिन, अगनी देव ने हमें वर्दान दिया था, भोल गई? हे अगनी देव. देवी, आज आपकी मेहनत का, मेरे हाथों से बनाया हुआ, अपने हाथों से तुम्हें खिलाऊँगा. ये तो मेरा सौभाग ये है. एहां, ऐसे नहीं देवी, निवाला यहां से लेना होगा. नटखट हो गए हो आप. जो भी हो, बस आपका यहो. कितने दिन हो गए? रिदय में एक प्रश्न सता रहा है, पूछू. देवी, ऐसा कौन सा प्रश्न है? जिसे पूछने के लिए तुम्हें प्रश्न पूछना पढ़ रहा है? आपके सगे भाई, पुषकर भाई, हमारे विवाह में नहीं आए. हमारी दो-दो संताने हुई, उन्हें देखने भी नहीं आए. उसने संसार का त्याग किया है. और साथ में संबन भी भूल गए, स्वामी. अगर आपकी आज्या हो, तो मैं उनसे मिलकर, उन्हें मनाकर, हमारे महल में ले आऊँ. मुझे अत्या आनंद होगा, देवी. राज्य के कारोबार में, महल में छोटा भाई साथ हो. ये मेरा भी मन चाहता है. वो जिद्धी है, पर कठोर नहीं है. वो आपकी बाद अवश्य सुनेगा. तो मैं कल ही उनसे मिलने जाऊंगी. अवश्य जाओ, देवी. पुश्य का राज से मिलने जा रही है. अब देख लेना कली की शक्ती का प्रताब. पुश्कर, तुमारी ये कंचन रूपी काया मुझाई देखकर, कदम रुख गये. हिर्दय में शूल उठा. पर किसलिये, प्रभू? पुश्कर, तुमारे साथ घोर अन्याय होने वाला है. परन्तो मेरा कोई दुश्मन नहीं है, प्रभू. पेट परवार दुश्मन नहीं करता. स्वजन ही करते हैं. स्वजन, मतलब आप किसकी बात कर रहे हैं, प्रभू? तुमारे भाई की पुश्कर, तुमारे भाई की, ये देखो, तुम बलकल पहनते हो, और वो रेश्मी वस्त्र परिधान पहनता है, तुम कंदमूल खाते हो, और वो पक्वान भोगता है, पुश्कर, तुम पत्रेली धर्ती पर सोते हो, और वो, वो रेश्मी सेच पर सोता कि तुम जोपड़े में रहते हो और वह महलों में कि कि ऐसी लिए तुम निशद राज के कपट का शिकार बने हो में नइसद राज के इच्छा थी कि तुम गत्ति छोड़ो नहीं नहीं देव कि तो जवाब दो, आज तक किसी दिन तुमसे मिलने के लिए आया है, अरे उसके विवाय की निमंतर और पत्रिका भी तुम्हें भेजी गई थी, उसकी दो-दो संताने हुई, उनको आशिरवाद लेने तुम्हारे पास कभी भेजा है, आपकी बात तो सही है प्रभू, पर मैंन संसार का त्याग किया है, इसलिए, हाँ पुशकर, संसार का त्याग करने के लिए संबंद भूलाने परते हैं, और इसलिए तुम भूले हो, पर क्या नैशद राज ने भी संसार का त्याग कर दिया है, जो वो तुम्हें भूल गया, सच कहूं देव, एक आद बार भी अग तुमहारी निर्बल ता समझता है, पर पुषकर, इस राजजापर, तुमहारा भी अधिकार है, तुम निर्बल नहीं हो, तुम में भी राज कारोबार करने की शक्ति है, इसलिए मेरी बात मानो, और इस राजज़क को हासिल करो. परंतु देव, मुझे राज जी नहीं चाहिए, मुझे संसारी नहीं बनना, मुझे तो तपस्वी बनना है, इसलिए तो मैंने उस राज का त्याग किया था अरे तुम्हारे पास राज था ही कब जो तुम त्याग करोगे इसलिए तुम पहले राज पाओ उसका कारोबार करो और फिर उसका त्याग करो तब ही तुम सच्चे तपस्वी कहलाओगे और राज पाने के लिए मुझे मेरे भाई के साथ युद्ध करना पड़ेगा देव निर्दर्शों का खून भाना पड़ेगा अरे रक्त पहाई बिना भी राज प्राप्त किया जा सकता है वो कैसे तुम ने शुद्राज के साथ जुआ खेलो जुआ? ये देखो ये देखो ये पासे ही गिरेंगे और तुम बाजी जीच जाओगे राज तुम्हारा होगा और और बड़े भाई को मिलेगा तीन साल का बनवास किन्तु देव बड़े भाई जुआ खेलने के लिए मानेंगे नहीं मानेगा तुम्हारी भावी तुमसे मिलने आने वाली है उसे वचन में मान दो पत्नी का दिया हुआ वचन पती जरूर बुरा करेगा भावी भावी कब आने वाली है आज ही पुषकर तुम सब यहां रहो मैं अभी पुषकर भाई को लेकर आती है पुषकर भाई आए दीवी आप तुम्हारी भावी दम्यंती दम्यंती भावी प्रणाम भावी भावी यह तो साधू की पर्ण कुठी है इसमें महल जैसे मुलायम आसन नहीं मैं आपको बिठाओं कहां मैं बैठने नहीं आई भाई तुम्हें साथ ले जाने आई हूँ महल में महल में? किसलिए? फिर से बड़े भाई की परच्छाई बनकर रहने के लिए पुषकर भाई हाँ महल में नैशद राज का भाई बनकर मुझे मान तो अवश्य मिलता है पर मेरा मन नहीं मानता भावी तुम्हारे मन में ऐसी क्या बात है भाई जाने दो बता कर भी क्या फाइदा वो तै करने की जिम्मेदारी मेरे उपर बस भावी कहना असान है पर करना मुश्किल है मैं अवश्य प्रयत्त करूंगी फिर भी तुम्हें मेरे शब्दों पर विश्वास ना हो तो लो मैं तुम्हें वचन देती हूँ मैं नैशद राज बनना चाहता हूँ भावी क्या? हाँ नैशद राज का स्वामी बनने की इच्छा है मेरी ओ यही बात है ना मुझे विश्वास है तुम्हारे बड़े भाई हस्ते हस्ते तुम्हें राजे दे देंगे मुझे भीक नहीं चाहिए मुझे राज हसिल करना है और वो भी मेरी ताकत से भाई के साथ युद्ध करना चाहते हो? नहीं मुझे भाई के साथ जुवा खेलना है जुवा? हाँ जुए में जो जीतेगा वो राज जी का स्वामी और जो हारेगा वो उसी वक्त राज जी का त्याक करेगा और पूरे तीन साल के लिए वनवास्विकारेगा महल में आने के लिए यही मेरी शर्ट और यही मेरी इच्छा है बोलो मेरे मन रखने की हिम्मत है आप में दिया हुआ वचन पालने की तयारी है आप में तो जाओ और बात करो जाकर नैशत राज से नहीं देवी नहीं ये मेरे समझने की बात नहीं जुआ खेले बिना ही, मैं ये राज्य पुषकर को सौपने के लिए तयार हूँ अरे सिर्फ तीन ही वर्षों के लिए क्यों, जीवन भरवर्मास भोगने की मेरी तयारी है ये बात तो पुषकर भाई भी जानते हैं स्वामी, परंतो उन्हें भीक नहीं चाहिए ये भीक नहीं है देवी, ये तो पुषकर का अधिकार है, और मुझे खुशी है, नैशद राज हमारा पुषकर होगा उसे होना ही है, परंतो जुआ खेल कर जुआ खेल कर? अरे जिन हाथों से मैंने आज तक दान पुन्य किया है, प्रभू की पूजा किया, उन्हीं हाथों में आज पास से पकड़ू, उन्हीं हाथों से आज जुआ खेलू पर आप उसे मना कर दो ना स्वामी? देवी, मना कर दूँगा, तो पुशकर ये वानेगा, कि मेरे हिर्दय में पराजय का भाय है, वनवास भोगने की मुझ में हिम्मत नहीं, राज्य का स्वामी होकर भी मुझ पर लानत है हाँ स्वामी, परंतो मैं पुशकर को किन शब्दों में समझाओ, कि मैं राज्य का स्वामी नहीं, सेवक हूँ, और राज्य को मुठी में रखने का सेवक का कोई अधिकार नहीं होता आपका दुख मैं समझ सकती हूं स्वामी, परंतो अब प्रश्न ये है कि पुशकर भाई को जवाब क्या देंगे जवाब? देवी, इस राज्य की परंपरा है, कि महल के आंगन में आने वाला कभी खाली हाथ नहीं जाता पुशकर के लिए ये परंपरा नहीं तूटेगी, शायद भाग्य में यहीं लिखा है स्वामी हाँ देवी, मैं जुआ खिलूँगा, जुआ खिलूँगा देवी परंपु सुन लीजे नैशद राज, जुए में आपकी पराजय हुई, तो उसी वक्त ये राज छोड़ना होगा मुझे स्विकार है पुशकर पूरे तीन सालों का वनवास भोगना पड़ेगा ये भी स्विकार है भाई उस बीच जो राज में फिर से वापस आए, तो और तीन सालों का वनवास मुझे ये भी स्विकार है और जुआ, मैं अपने पासों से खेलूँगा मुझे स्विकार है भाई तो अब इंतजार किस बात का है नैशद राज लो ये पासे, देखते हैं भागे किसका साथ देता है एक, दो, तीन पांच एक, दो, तीन, चार, पांच देखो नैशद राज, असली खिलाडी इसे कहते है ये आया बारा, बारा लो नल राज, अब तुम्हारा दाओ पुशकर राज, अब देखना आएंगे बारा आओ पुशकर राज, अब बारा, बारा तीन ये आये फिर से बारा बारा आट, बारा और आट, बीस बारा और आट, बीस आट, नल राज देखो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा और बारा बारा और ये आट, बीस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, और यहाँ पर तुम खतम नल राज अपनी शर्ट के अनुसार, सारी बाजियां तुम हार गए हो आज से इस राज का स्वामी मैं हूं मैं और लगाई हुई शर्ट के अनुसार, इसी वक्त तुम्हें इस राजिका त्याग करना होगा नहीं नहीं देवी, आप साथ नहीं आ सकती देवी, पराजय मेरी हुई है, आपकी नहीं हाँ, पती-पत्नी का भागय अलग नहीं होता परंतु देवी सती को पती का साथ चाहिए होता है, सामराज जी नहीं देवी, चांदनी से भी सुन्दर आपकी एकोमल दे, वन की काटो भरी राग कैसे सह पाएगी वियोग की वेदना, उससे भी बढ़कर होगी स्वामी देवी, वियोग सिर्फ तीन वर्षों का है पर ये तीन वर्ष्टों, तीन-तीन युगों के समान लगेंगे मेरी सांस जब तक है, तब तक तो साथ रखिये न, स्वामी देवी, देवी, तुम्हें किन शब्दों में समझाओ कि वन के काटे तुम्हारे शरीर को चुभेंगे, तो वेदना मुझे होगी ये शब्द नहीं, स्वामी, शब्दों के द्वारा मेरे लिए छलगता हुआ प्रेम है और इस प्रेम के सिवा, मुझे जीवन में और कुछ नहीं चाहिए देवी, असहनिय चोटें तुम्हें लगेंगी, और वेदना मुझे होगी सुनी रातों में जलता हुआ दिया, सुभा सूर्यदै होने से और तेजस्वी होता है स्वामी पर देवी पिश्वास रखिए, आपका साथ होगा, तो मेरी और कोई फर्याद नहीं होगी मेरी आखों में आसों नहीं होंगी मेरे मन में आनंद होगा और होठों पर मुस्कान देवी, पर हमारे बच्चे उन्हें मैं अपने माता-पिता के पास भीज दूगी ठीक है देवी, जैसी तुम्हारी मर्जी तुम्हारे इस नेड़ाय के पीछे भाग्या का कोई संकेत होगा नाथ देवी आज से नैशत राज्य का स्वामी मैं हूँ और नल है मामूली इंसान मेरी आज्या है कि राज्य में जाहिर कर दो कि नल को कोई आसरा नहीं देगा नहीं कोई मदद करेगा जो कोई नल को आसरा देगा या मदद करेगा, वो राज जी का गुनेगार कहलाएगा और वो दंड का पात्र होगा नैसत्पदी पुष्कर राज की जै महाराज, पुष्कर राज की आज्या नहीं है क्या? इन्हें दर्शन से भी मना कर दिया? होगा देवी, चलो ओम नमस्षिवा महाराज, महाराज, देवी, आपको ये राज जी छोड़ना पड़ रहे है हमें इसका दुख नहीं फिर आप इसके चिंता क्यों कर रहे हैं, पुरोहिट जी? मेरा एक काम करेंगे आग्या कीजे, देवी पुरोहिट जी माध्वी इन बच्चों को मेरे पीह ले जा रही है आप भी उनके साथ जाए उसकी चिंता ना किजी देवी मैं भी इनके साथ जाऊंगा पुरोहिट जी नल को आसरा देने वाला या मदद करने वाला सजा का पात्र है ये सजा मैं स्विकार कर लूँगा महराज पुरोहिट जी परन्तु आपकी आग्या नहीं टालूँगा देवी और अगर आपने मेरी आग्या के खिलाफ जाकर इन बच्चों के साथ इस राज जी के बाहर कदम रखा तो इस राज जी में मैं आपको प्रवेश नहीं करने दूँगा आवश्य प्रवेश करूँगा महराज नल राज जब नशद पती बनेंगे पुरोहिट जी लो पुरोहिट जी मेरे रिदय के टुकडे मैं अब आपके और माध्वी के हाथों में सौपती हूँ इन्हें संभाल कर ले जाना बहन हाँ दमेंती बहन बेटा बेटी तुम लोग वहाँ सबसे अच्छे से रहना हाँ मा चला चला कली उगने जो की ऐसी करामात बदल दी जिन्दगी राजा की राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी राजा जो था सत्याबादी भार गया वो बाजी हे कली उग तुने की जो करामात रोते दास और दासी रह गए कली उग का ये फेर पासा एक पल में जो पल था सपने दिये विखेर दुर्जन की मूठी में दुनिया देखे उपर वाराजी राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी अनजाने रस्ते में बच्चों बच्चों को भी छोड़ दिया बच्चों को छोड़ दिया अनजाने रस्ते में बच्चों को भी छोड़ दिया बच्चों को छोड़ दिया हात छोड़ कर दोते बच्चे मा आंसु बहाए मा तो आंसु बहाए मा भी रोती ही तो रह गई भो गए दिल में छेत रे राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी हे कलिउग तूने की जो करामा मार राजपाट भी हार गया वो राज पाठ भी हार गया और आगया खाली रस्ते ये कैसे कर्मों का फल है फग में कांटे ही चुबते दुख न देखा कभी जीवन में कैसा वक्त आया जी राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी एकल युग तुने की जो करामात बदल दी जिन्दगी राजा की राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी राजा जो था सत्याबादी हार गया वो बाजी बेटा बच्चो को ही ले आई पर मेरी बेटी दमात को क्यों नहीं लाई जब आब दो क्यों नहीं लाई किस तरह लाते महारानी नैशद राज नलने उन्हें बचन में बान लिया था पर दम्यंती के कोमल पेरों में काटे चुबेंगे जंगल के काटे उसके शरीर को घायल कर देंगे महारावी सम्भालो प्रभू प्रभू उन्हीं किस अप्राद के इतनी बड़ी सजा दे दी किस अप्राद के नहीं नहीं मा मैं आज ही जाओंगा जंगल जंगल और हर राजी में ढूंडूंगा और मेरी बेहन-बेहनोई को समझा कर वापस लाओंगा काटा लग गया स्वामी देवी देवी बहुत भूख लगी है हाँ स्वामी अरे देवी वो देखे आप यहीं रुकिए मैं आपिया ताहूं जाने दीचे स्वामी शायद वफल हमारे भाग्य में नहीं पर अंतु कहीं पानी मिल जाए तो अच्छा कला सूखा जा रहा है देवी थोड़ा चलेंगे तो शायद कहीं पानी मिल जाए चलो चलो भाई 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 क्या है तुम्हें मा के बेना अच्छा लगता है नहीं मुझे पर नहीं लगता चल कहीं भाग्य चलते हैं हाँ चल हम उन्हें ढूनके लाएंगे अध्याव् कुमार कुमारी कहां जा रहे हो रुको कुमार कुमारी मा दवी क्यों भाग रही हो कुमार कुमारी भाग रहे हैं क्या कुमार क कुमार करता कुमार कुमार क्या हुआ कोई बुरा सपना देखा मैंने सपने में देखा हमारे बच्चे हमसे मिलने के लिए तरस रहे हैं उन्हों दोनों से भागने का प्रयत ने किया और भागते भागते दोनों परसे गिर गये स्वामी आज तो आप कुछ जादा ही खुश लग रहे हैं दम्यंती के विवा के इतने सालों के बाद आपको धरती पर बैठे हुए आज मुक्ता हास्से करते हुए देखा जो नारायन नहीं देखा वो इस नारत ने देखा नारायन नारायन मुनी राज, मैंने दम्यंती को अपनी ताकत दिखा दी नारायन, नारायन दम्यंती को राज्य छोड़ना पड़ा और आज वो जंगलों में भटक रही है येही मेरी पहली जीत है, मुनी राज अरे परकली जी, पहली ही जीत में आप इतने खुश हो गए अभी तक दमियंती को उसके पती से अलग नहीं कर पाए सती के मन में उसका पती, यही असली संपत्ती नारायन, नारायन मुनिराज, उस सती की असली संपत्ती भी मैं समय आने पर उससे छीन लूँगा और ऐसा करने से मुझे कोई नहीं रोख सकता क्या सोच रहे हो नलगाच? सोच रहा हूँ, सती ने मेरे लिए सब कुछ सहिन किया पर लगता है, बच्चों के बिना नहीं रह पाएगी उसे माईके भीज़ दो, पर अंतु सती मानेगी नहीं तो उस पे क्रोद करोगे, हर कदम पर उसका तिरसकार करो, उसका आपमान करो इस तरह से उसके मन में तुमारे लिए तिरसकार पैदा हो जाएगा, वो असे होगा और स्वेच्छा से अपने माता पिता के घर चली जाएगी लेकिन ऐसा तिरसकार उसे आत्मात्या के लिए प्रेरित करेगा तो, उसके मन में पैदा हुआ तिरसकार, उसे भले तुमारे साथ जीने नहीं देगा पर बच्चों का प्रेम उसे मरने भी नहीं देगा ये बात सच है, मैं ऐसा ही करूँगा क्या हुआ स्वामी? तो मेरी गोद में सो गई, तो मैं कैसे सो, मुझे भी नीद आ रही है गोद में सो गई देखा ना, स्त्री की बुद्धी घुटनों में होती है, ये उसी का उदारण है हाँ, अगर दम्यंती ने आपको वर्माला पहनाई होती, तो आज जंगल में नहीं भटकना पड़ता उसे ये बात सही है, दम्यंती के दरभागी की वज़े से, सायद मैं भी जंगल में भटकता रहता अरे, आप तो पारसमणी है महराज वो तो मैं हूँ ही और आपके कदम पड़े तो जंगल में भी महल बन जाएगा जंगल में मंगल हो जाएगा ये बात भी सही है महराज, अभी मेरी बात मानिये और अगली बाजी चलिए दम्यंती को अपने महल में उठा कर लाईए नहीं, ये संभव नहीं है दम्यन्ती अभी भी परिस्त्री है, परिस्त्री को उठा लेने का पाप मैं नहीं करूँगा पर उसके पती का राज जाने के बाद उसका पती भी उसके लिए पराया बन गया होगा महराज हाँ, अथ तो मनी मन वो भी पस्ता रही होगी कि कब अयोध्यापती की रानी बनूँगी, इसकी रहा देख रही होगी हाँ, मैं उसे आवश्य लाओंगा, दम्यन्ती को मैं अपने महल में लाके रहूँगा प्यार से नहीं तो ताकत से, मैं उसे अपने रानी बनाओंगा, रानी स्वामी, स्वामी क्या है? मुझे भूख लगी है तो मैं क्या करूँ ये कोई अपना राजमहल नहीं है कि मांगते ही सब कुछ हाजर हो जाएगा जानती हूं स्वामी और मैं कोई तुम्हारा नोकर नहीं कि तुम इस तरह से मुझे पर हुकुम चलाओगी भाग्या में होगा तो भोज़न मिलेगा नहीं तो भूख ही मरो आपको क्या हो गया है स्वामी आजा पैसा क्यूं कर रहे है मुझ से कोई अपराध हुआ है तो मुझे एक शमा कीजिए इसमें अपराध याशमा का सवाल नहीं है भूख तो मुझे भी लगी है, पर मैं क्या करूऊ मेरी बात मानकर, तुम अपने माता पिता कि यहां चली गई होती तो तुम भी सुखी होती और मेरे हिर्दें में भी चंता नहीं होती लेकिन अभी भी देर नहीं हुई है ऐसा मत कहिए, भूख प्यास के बारे में एक शब नहीं निकालूंगी, परन्तो आप ऐसे क्रोध मत कीजिए स्वामी, क्रोध मत कीजिए देवी, क्रोध ना करूं तो क्या करूं, भोजन की बात तो दूर, यहां कहीं पानी भी नहीं मिल रहा है कोई बात नहीं, आगे ढूनते हैं, कहीं पानी मिल ही जाएगा, चलो भूख प्यास के बारे में एक भी शब नहीं निकालूंगी, परन्तो आप ऐसे क्रोध मत कीजिए स्वामी नियाशद राज, तुम जब भी मुझे याद करोगे, तुम्हें तुरंत जल मिल जाएगा हे वरुण दिर देवी, शान्ती मिल खई, देवी, इसमें मचली भी है, तुम बैठो, मैं अंदर जाकर लेकर आता हूँ मिल गए अज़ जाएगा देवी, लगता है और नहीं मिलेंगी, बहुत भूख लगी है, लाँ, कहां है? दूसरे दोबिस अजीव होकर चले गए क्या, जूट बोलो यो सच कह रही हूँ स्वामी यह सत्य है, मित्यू के आगे कभी प्यार टिक नहीं सकता, सत्य तो यह है कि तुम से तुम्हारी भूख सेहन नहीं हुई, इसलिए तुम खा गई नहीं स्वामी, नहीं मैं आपकी कसम खागर कहती हूँ वो मचली मेरे हाथों का सबर्ष होते ही सजीव बन गई यह संभव है संभव नहीं यमदेव का दिया हुआ वर्दान याद कीजिए राम नाम सत्य है राम नाम सत्य है तुभारे हाथों में संजीवनी है न तो चलो सबर्ष करो उस मुर्दे क और जिन्दा करो उसे अभी पता चल जाएगा चलो राम नाम सत्य है राम नाम सत्य है बाईयों ये मेरी पत्नी है इसके हाथों में संजीवनी है ये इस मृत्य देव में प्राण फूखेगी आप सत्य कह रहे हैं रखो भाई रखो आप हमारा एक एक लोता जवान बेटा है इसे जीवित करो देवी इसे जीवित करो यम देव प्रभु क्रिपा कीजिए प्रभु क्यों तुम्हारे हाथों में संजीवनी विद्या है तो फेर इस मृत्य देव में प्राण क्यों नहीं फूखे शायद प्रभु मेरी परिक्षा ले रहे है परिक्षा नहीं तुम्हारे जैसे स्वार्थी और धर्मब्रष्ट लोगों को प्रभु का वर्दान नहीं मिलता तुम जैसों के साथ मैं कोई भी सम्बंध नहीं रखना चाहता चाओ स्वामी नात सुनिये स्वामी कोई जाके प्रभु से बिलते करके उन्हें बुलाओ कोई जाके प्रभु से बिलते करके उन्हें बुलाओ कोई आगे जाकर मेरे बालमजी को रोको मेरे प्रीतम को पीछे लाओ किस हाल में मुझे को छोड़ा मुण के न पीछे देखा आधे रास्ते में बहते यासू मुण के न तूने देखा ओ ये धर ओ धर मैं भट की बन में साजने को समझाओ मेरे प्रीतम को पीछे लाओ जिसके पीट में आगल हूँ मैं पीछे पीछे डोड़ों मन के तपते धरा के उपर जता सूरज ओड़ों हे विधाता विपता भाड़ अब तो पीछे देखो मेरे प्रीतम को पीछे लाओ कोई जाके प्रभु से बीटे करके उन्हें बुलाओ कोई आगे जाकर मेरे बालमजी को रोखो मेरे प्रीतम को पीछे लाओ हाँ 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 दसन शाओ आज तुम्हारा बंद क्यूं डरबार उमड़े उमड़े कर बरसा बादल हो रही हाँ हाँ कौन धरते कापोते धरा भी हिल गई मारगे मुझे बता मेरे प्रीटम को पीछे लाँ मेरे प्रीटम को पीछे लाँ क्या खबर है इस दिशा में तो दम्यंती कहीं नजर नहीं आ रही महराज तुम्हें कहीं नजर आई नहीं महराज लेकिन अवश्य मिलेगी कौन जाने कहां होगी ये दम्यंती क्या ख़र है क्या है क्या तुम्हें क्या प्रीटम हुआ हाँ ना रायन, ना रायन ये आपने क्या किया देव? नल राज का सामराज तो ले ही लिया उसके पास एक वस्त्र था वो भी चील लिया पर अभी भी आपके हाथ में सिर्फ वस्त्र ही आया है सती दम्यंती नहीं एक दिन सती दम्यंती भी इसी तरह मेरे हाथों में आ जाएगी पर तब तक इस वस्त्र का क्या करेंगे इससे कोई खेल खेलेंगे ना रायन ना रायन झाल देवी इस हालत से तुम मुक्त हो जाओ इसलिए तुम्हारा त्याग कर रहा हूं अपने माता पिता के पास जाओ भाग के हमें होगा तो फिर मिलेंगे स्वामी, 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 किसलिए मेरा त्याग किया मेरे कैहा पराठत था स्वामी men kyasz पराठत है श्वामी स्वामी स्वामी देवी स्वामे, देवी, देवी, सैदाप मुझे नहीं पहचानती, मैं हूं रितुपर्ण, अजोध्यापती, क्या बात है, आप इस जंगल में, इन कांटों के बीच रोती हुई बाटक रहे हैं? नैशद राज ने मेरा त्याग कर दिया, मुझे छोड़ कर चले गए, अकेला छोड़ कर चले गए रोईए मत देवी, रोईए मत, चले, मेरे साथ चले, यहाँ नजदीक ही मेरी छावनी है, वहाँ आराम कीजिए, मैं अपने सेवकों को धूनने के लिए भेजता हूँ, नैशद राज मिल जाएंगे, आप ज़रा भी चिंता ना कीजिए, चले, आईए, आईए बच्चाओ, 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 नाग देउता, यह आपने क्या किया, मैंने आपको अगनी से निकाला और आपने मुझे ही डस लिया ये डंक आपके लिए आशिरवाद रूपी है पिछले बारा-बारा सालों से मैं अगनी में जल रहा था ना मर रहा था और ना ही अगनी मुझे जीने दे रही थी आपके ही हाथों से मेरा उधार होना था नालराज, आपको अगले तीन सालों तक अपनी दे छुपा कर रखनी है और उसमें आपका ये स्वरूप आपको मदद करेगा लीजिए ये वस्त, जब भी आप इसे धरन करेंगे आप अपना असली रूप तुरंट प्राप्त कर लेंगे और तब तक आपका भाई आपको पहचान नहीं सकेगा महराज, महराज, देखिए नलराज जा रहा है हाँ, वही कद, वही उचाही, वही चाल चलो पकड़ लो उसे क्या है भाई क्षमा करो भाई, हम जुसको ढूल रहे हैं, वो तुम नहीं, हमसे भूल हो गई चलो सिपाहियो पुश्कर ये स्वरूप आपकी मदद करेगा, और आपका भाई भी आपको नहीं पहचान पाएगा देवी अयोध्या पती, उनकी कोई खबर मिली? नहीं, हमारे सिपाहि निराश होकर लोटाएं ओ प्रभू परन्तु देवी, आप उनका इंतजार करके अपना कीमती वक्त बरबाद क्यों कर रही हैं? अयोध्या पती, आप मेरे साथ आईए, मैं आपको अयोध्या की रानी बनाऊंगा नहीं! आपको वही एश्वध्या, वही मान, वही स्थान मिलेगा, जिसके आप योग्यों हो अयोध्या पती, मुझे महल का मोह होता, तो मैंने स्वईच्छा से वनवास ना स्विकारा होता कहां जा रही हो? ये पूछने का आपको कोई अधिकार नहीं मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगा तुमने मेरे महल में आने से मना कर दिया था ना आज मैं तुम्हें नलराज की याद भी नहीं आने दूँगा छोड़तो, छोड़तो, छोड़तो मुझे, नहीं छोड़ो मुझे, भाई मैं पाल मैं पाल पाल serious! चरू करतरू अवी उरोग़। oh हुभ अहँण आफ सबस्कत नहीं बागो को में इसमय बुचाओ बचाओ का माराए वाए समय बाग और रागर बहा तुमने मेरी लाज रख ली ये तो मेरा फर्स था बहन चलो रानी मा, आपसे कोई मिलने आया है कौन है प्रणाम रानी मा कौन हो तुम क्या काम है मुझसे जी, वक्त की मारी हूँ दुखियारी हूँ काम मांगने आई हूँ बदले में दो वक्त का खाना दे दीजिए और कुछ नहीं चाहिए क्या नाम है तुम्हारा माध्वी मा मा, इतनी दया नहीं करनी चाहिए ऐसे लोगों पे विश्वास नहीं करते काम मांगने आते हैं और चोरी करके चले जाते हैं ओहो इंदिरा इतने सक्त पेहरे में किसी का भी चोरी करना संभव नहीं ठीक है तो रखो इसे अपनी नौकरी पर ए सुनो इससे पहले कहीं काम किया है जी हाँ भीमक राज की पुत्री दम्यंती की सेवा में थी दम्यंती की? वो तो मेरी भांजी है मेरी बेहन की बेटी मैं इसे अपनी नीजी सेवा में रख लेती है ठीक है बेटी जैसी तुम्हारी इच्छा चलो वाह वाह भाई क्या बात है तुमने हमारे घोडे को तो काबू में कर लिया नहीं तो हमारी नौकरी चली जाती पर ये तो कहो तुमने स्तुफानी घोडे को कैसे काबू में कर लिया भाई मैं अश्पविद्या का जानकार हूँ वा, तब तो हमारे महराज आपको अवश्य नौकरी पर रख लेंगे, चलो, हमारे साथ चलो भाई चलो, मुझे भी नौकरी की जरूगत चलो, चलो, आ जाओ आव आओ, चलो, चलो हाँ, तो वो तुम हो, शाबास दोस्त, किसी की भी मदद के बिना, तुमने मेरे अश्व को अपने काबू में कर लिया ये अश्व विद्या तुमने सीखी कहां से? मैं महराज नल के हाँ नौकरी करता था, उनके हाँ अश्व भी था नल राज तुम मेरी नौकरी करोगे नौकरी की तलाश में हूं महराज तो आज से रह जाओ मेरी नौकरी में आश्ववन में रहो आश्वों की देख भाल करो और समय आने पर नल राज की सिखाई हुई आश्वविद्या की परिक्षा भी हो जाएगी जाओ, ले जाओ इसे, आश्मे माराज, चलो, चलो मादवी, ये हार मैं यहीं रख कर जा रही हूँ, बहुत किम्ती है, इसका ध्यान रखना जी अरे, कौन दमन, मुझे पहचाना, मैं तुम्हारी मौसी हूँ, मौसी, सगी मौसी, बैठो, बैठो बिटा अरे, पर तु मुझे कैसे पहचानेगा, जब मैं तुम्हारे आई थी न, तब तुम लोग बहुत छोटे थे, तु और दम्यन्ती मैं दम्यन्ती की तलाश में या आया हूँ, मौसी दम्यन्ती की तलाश में, मतलब नल राज ने नैशद राज छोड़ दिया, दम्यन्ती भी उनके साथ निकली है मुझे जब ये खबर मिली तब से हर राज्ज में ढून रहा हूँ सब को पूछ रहा हूँ दमयंती यहां आई है यहां? दमन, भाई कहां जा रही हो? यहां आओ कहां जा रही थी मेरा हार लेकर? चोर? हाँ हाँ चोर मेरा हार मैं यह ही रख कर गई थी ये तुम्हें पता था बोल कहां है? मैंने हार नहीं चुराया मतलब मतलब तू दम्यन्ती है? हाँ मौसी, ऐसे तो कितने हार इसने पहने होंगे? पहने होंगे? पर अभी तो इसकी हालत चोरो जैसे ही लग रही है बेटी! मा, ये भीमक राज की पुत्री है इसलिए इसकी गलती माफ कर देना उचित नहीं होगा मैं उनकी कसम खाकर कहती हूँ, कि उस हार को मैंने स्पर्ष तक नहीं किया तो फिर हार गया कहा? हे मा जगदंबा अंबा भवानी, अगर मैं मन, वचन और कर्म की सच्ची हूँ तो हार लेकर जाने वाला चोर उस हार को फिर से उसी जगा ना रख जाए तो मैं अपने श्राप से उस चोर को भस्म कर दूँगी मा अंबे, मा अंबे मा, मा देखो हार वापस आ गया हाँ, यही पर मिला बहन, मुझे शमा कर दो आज तक मैंने दासी समझ कर अनिक कड़वे शब्द सुनाए और आज तो मैंने तुम्हें चोर कहा तुम्हारा सहारा लेकर प्रभो ने मेरे सतीत्व की परिक्षा ली है बहन इसमें क्षमा कैसी? चलो बहन, मैं तुम्हें लेने आया हूँ तुम्हारे बच्चे तुम्हारे बिना बेचेन हैं और माता पिता भी तुम्हें याद करते हैं तो खुशी से ले जाना बेटा अभी तक हमने इसे दासी की तरह ही रखा आज ही पता चला कि ये तो मेरी भांजी है दो-चार दिन भांजी की तरह रहने दू फिर ले जाना समझे महसी नारायन, नारायन जो नारायन ने ना देखा वो नारद ने देखा अच्छा हुआ कली राज कि हाथ जल गया और हार रख दिया नहीं तो पूरे के पूरे जल जाते अब सती की शक्ति स्विकार कर लो और अपनी हार मान लो मैंने बाजी हारी है मुनिराज हिम्मत नहीं हारी हिम्मत तो सती दमियंती नहीं भी कहा हारी है आपने पदी पतनी को अलग करवाया दोनों के जगडे करवाये फिर भी उनके अंतर में अंकित हुए प्रेम के शब्दों को नहीं मिटा सके कलिराज विधाता का लिखा लेख मिट सकता है पर किसी के मन में लिखे हुए प्रेम के अक्षनों को नहीं मिटा सकते कलिराज कदापी नहीं मिटा सकते न भूतो न भविश्यती जो नारायन ने नहीं देखा वो नारद ने देखा नारायन नारायन मा, महराज, मादवी पिताजी, मा दम्यांती बेहन मादवी, मा गई हाँ मादवी, बच्चे कैसे है उन्होंने कोई शैतानी तो नहीं की न मा, मा बेटा, मेटी मा तो मा केली कैसे, पिताजी कहा है जब आप क्यों नहीं देती, कहा है पिताजी बोलो ना मा, कहा है पिताजी, मैं उन्हें ले आओ आएंगे बेटा, आएंगे, तुम्हारा प्यार उन्हें खीच लाएगा बेटा बेटी बेटी मा, पिताजी, मा, मा आ गई बेटी नलराज कहा है? जवाब क्यों नहीं देती, नलराज कहा है? मा, वो तो बेहन को अकेली छोड़ कर चले गए क्या, जिनके खातिर तुने महल छोड़ा, हिदे पर पत्थर रगखर संतानु को त्याग दिया मा बाप को भूल गई, वो नलराज सब्त पदी के दिन दिया हुआ वचन भूल गए भाग के मैं लिखे इस कठोर वियोग में, साथ छूटा है मा, संबन नहीं छूटा पर बेटी, एक दिन वो मुझे फिर मिलेंगे, इसी उम्मीद के आधार पर तो मैं जी रही हूँ हाँ बेटी, पर बेटी कहते हैं न, प्रभू कभी कभी परीक्षा लेते हैं, पर वो निष्ठूर नहीं बेटी, तुम तो समय पर आई हो, वर्ष यारतु नस्दीक है, प्रतिवर्ष की तरह, राज्य में इस वर्ष भी उत्सव मनाया जाएगा जैसी तुम्हारी इच्छा बेटी, पर तुम भाग नहीं लोगी, तो जनता भी ये उत्सव नहीं मनायेगी देवी, कभी कभी जनता की खुशी के लिए आशू पोचने पड़ते हैं, उनके सुक के लिए अपने दुख भूलाने पड़ते हैं ठीक है पिताजी, मैं वर्शा उत्सव में भाग लूँगी, अलंकार से तन मन में आग लग जाएगी, तो भी धारन करूँगी, आशू पोचूँगी, पर सब के आनन में बाधा नहीं आने दूँगी पिताजी, वर्शा उत्सव होकर रहेगा, होकर रहेगा, होकर रहेगा खर्फिना एंवेड़ और्फ जईवेड़। चननन गबन खोड़िन, कवन घडिनी, नचरे पवफ लायनुन खावन खरम ँयले इडादू था all편 Olisik पनगोर घटा लिली लिल सापर खिली छटा दूर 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 दा दूर मैरी फुर हूरत शातूर जंकि मिलन वरीशानि जान वरीशानि जान जरी बजर जनन निला गहरा है निला आसमा पीने पीने है जरसों के खेतरे सामन में जुमे रंगे ले ये खेतरे निला गहरा है निला आसमा है कब से है जलती मेरे मने के आग भूर्स लेकर शाम तक ही दय में तेरी आद तेरे मिले कभी कोई ना संकेतर सामन में जुमे रंगे ले ये खेतरे निला गहरा है निला आसमा निला आसमा दो भाजनिश्त भाजनिश्त अर उला आसमाpse करा है तुमे मुझे एक मलके भी चैन नहीं हम एक मलके भी मेरे मन के मैं जानू लहरो के मेरे मन में हर शेयर मन चल चल इन पन नीला गहरा है नीला आसमा, पीने पीने है जरसो के खेतरे, सामन में जुमे रंगे ले ये खेतरे, नीला गहरा है नीला आसमा प्यारा ये मौसम भे छेडे में घमलार देखे तेरे ती तेरा रस्ता हो गई हूँ है रान बरसे में घाबी आज जुम जुम के, सामन में जुमे रंगे ले ये खेतरे, नीला गहरा है नीला आसमा चलन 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 बर्शान जान जरी तनन जरन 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 जरनन तरण टन जरनन जरना जडगान को लितर हो जरन जiernग although saja दम्यंती बहन, मा, मा रो मत मा क्यों रो रही हो, बेटी, क्या हुआ बेटी, नालराज की याद आ गई, उनको भूली ही नहीं हुमाध्वी, उनके बिना धाई वर्ष किस तरह बिताए है, यह सिफ मैं ही जानती हूँ, अब तो लगता है, कि आशा की दोर टूटे रा टूटे, बार मेरे जीवन की दोर टूटी जाएगी, ऐसा बहुल जाएगी, बेहन, देखो यह बच्चे कितने होशियार है, हीरज रखो, अराद ना करो, नलराज को हम प्रित्वी के किसे भी कोने से ढून लाएंगे, हाँ अध्या के दर्बार में तो हमेशा सच्चे कलाकारों की कदर होती है, और वैसे भी, आज तो नैशद राज पुषकर भी यहाँ उपस्तित हैं, नलराज को ढोंटे ढोंटे वो अयोध्या आये हैं, हमारे महमान बने हैं, आप हमारा मनोरंजन कीजिए, मैं आपको अवश्य राजी करूँगा, हमारे जैसे कलाकार तो आप जैसे की कृपा द्रिष्टी से ही जिवित हैं, महाराज, कहो, क्या सुनाओगे, आज तो महाराज पुषकर राज पधारे हैं, इसलिए मैं नल आख्यान सुनाता हूँ, नल आख्यान, जी महाराज, सुनिए, ए राजा जी सुनिए, नल दम्यन्ती की कथा, ओ राजा जी सुनिए, राजा भीमक की बेटी, दम्यन्ती सुन्दरी, सुन के प्रशन सांस से, नल राजा को चाने लगी, उस दिन स्वेंबर की सवा में, बोत से राजा आए, पर दम्यन्ती की वर्माला तो, नल राजा के गले पड़ी, देवों की साक्षी में बंदे, दम्यन्ती और नल भूपती, अनन्द में रहने लगे, नल राजा और दम्यन्ती, अब समय का कुछ फेर आया, भाग्यने बदली गती, ऐसा बदला भाग्या उसका, नलकी हो गई दुर गती, समय ने बदली जो करबट, कुई ऐसी दुर दशा, एक बस्त्र में दम्यन्ती को नल के साथ जाना पड़ा, विश्वास घाती नल्ता, जिसने दम्यन्ती को छोड़ दिया, क्या कहें उसकी कथा, दम्यन्ती को दोखा दिया, दम्यन्ती ने उसके बुरे समय में उसका साथ दिया, पर नल्ने तो उसकी थोड़ी सी भी कदर न की, फिर रही थी जंगलों में तरसी और भूखी प्यासी, दुष्ट नल्को दूसरी कोई रानी मिल गई, दिकार है ऐसे पती, पर जो अपनी पतनी त्याग दे, नल तो ऐसा दुष्ट था, अरे क्या कहें उसकी कथा, वाह, बान भट, वाह, वाह, लो, अयोध्यापती रिटूपण महराज की, यह, अयोध्यापती रिटूपण महराज की, यह, बान भट जी, बान भट जी, आपसे ये किस ने कहा, कि नलराज परिस्तरी के साथ रहता है और महल में वास करता है अरे भाई हमने तो जो सुना है वही गाया अरे ये तो सरासर जूट है तो सच क्या है सज बाद तो बोलो, बोलो सज बाद तो मैं भी नहीं जानता मैं तो इतना जानता हूँ कि नल राज कभी ऐसा नहीं करेंगे, कभी नहीं करेंगे तब तब जरूर नैशद राज ही होंगे हमें भी ऐसा ही लगा देवी तो उन्होंने कुछ कहा नहीं? सामने पुष्कर रास्त थे, ना पकड़ जाने की इरादे से वो चुप रहे होंगे नहीं, नहीं, वो मुझे भूलना चाहते हैं, हमारी संतानों को भूलना चाहते हैं बेटी इसलिए उन्होंने मुझे अकेला छोड़ा, फिर मैं उनकी आदमे किसलिए तरसूं, कब तक तरसूं तो करना गया चाहती हो दम्यांती? स्वयंबर, क्या? हाँ, पिताजी, आप फिर एक बार मेरा सोयंबर अचाहिए पर ये कैसे संभव है, बेटी? क्यों संभव नहीं है, पिताजी? आप दोनों अगर मेरा सुक चाहते हो, तो मेरे इस निर्ने के आड़े ना आईए मतलब, तुम किसी और से विवाह करोगी? जी, सब्त पदी के फेरे लेने के बाद भी, अगर उन्होंने एक बार भी मेरा साथ नहीं दिया, तो मैं किसलिए उनका इंतिजार करूँ? पुरोहिद जी, मेरा एक काम करेंगे? आज्य किजी देवी आप फिर से अयोध्या जाइए, और पहुँचकर उस अयोध्या पती से कहिए, कि भीमक कन्या दम्यंती का स्वयंवर है, आने वाले कल ही आज असल में सती का पतन हो गया है मुनिराज, पती के वियोग में उसके हिर्दय में लेखे हुए प्रेम के अक्षर मिट गए हैं, मैं स्वयंवर में चाऊंगा, और वो अवश्य मुझे वर्माला पहनाएगी तब तो जो नारायन ने नहीं देखा, वो ये नारद देखेगा, नारायन, नारायन अरे कली राज, आप तो बहुत ही भोले हैं, ये तो देवी दम्यंती ने अपनी पती को ढूणने के लिए स्वयंवर का नाटक रचा है क्या? हाँ, और इस स्वयंवर में आप गए, और अगर दम्यंती ने आपको वर्माला ना पहनाई, तो आपकी उन्नत नासिका का छेदन होगा, अर्थात ना कड जाएगी, मेरी बात मानो, और नलराज के रूप में ही आप वहाँ पधारो नलराज के रूप में कल, कल के कल ही विदर्भ राज में पहुँचना मुश्किल है अयोध्यापती इसलिए तो मैंने तुम्हें बुलाया है दोस्त, आने वाले कल को भीमा कन्या दम्यंती का स्वयंबर है क्या? दम्यंती का स्वयंबर? हाँ, नल्राज के गले में वर्माला पहना कर की हुई भोल को दम्यंती सुधार ना चाहती है स्तरी को तो संपत्ती प्यारी होती है दम्यंती संपत्ती के बिना नल्राज का साथ किस ले देगी उसे तो अजोध्या की रानी बनने और अलंकार धारन करने का मन हुआ होगा सेज सजानी की उमंग जगी होगी वो मुझे अवश्य वर्माला पहनाएगी वर्माला पहनाएगी किस सोच में पढ़ गए दोस्ट यही कि जो नल राज की नहीं होई वो आपकी होगी अरे दम्यंती के साथ सिर्फ एक रात का सहवास मुझे पूरे जीवन का आनंद देगा पहुचाओगे ना दम्यंती मेरे आगमन की परतिक्षा कर रही होगी पहुचाओगे ना हाँ माराज अवश्य पहुचाओगा तो निकलने के तैयारी करो अर्फ हुचाओगे थाँ किया समाचालाई हो माध्वी आयोध्यापती आ गया हाँ दम्यंति बहन साथ में सार्थी है हाँ दम्यंति बहन आज ही उन्हें स्वयमवर का समाचार मिला और आज ही इतने राज्यों का अंतर काट कर वो आयोध्या से यहां तक पहुँच गए इसका आर्थ यही है कि सार्थी ही नैशद राज है माध्वी संभाव है दम्यंति बहन कि आन्य कोई भी ऐसे अश्रोविद्या जानता होगा हां माध्वी इसकी भी परिक्षा लेनी पड़ेगी आयोध्या पती के सार्थी को भोजन के लिए अन्य सामगरी भले ही दे दो पर अगनी जलाने के लिए उन्हें कुछ भी ना दिया जाए य देखे है यह बारोन देया है अगनी देयो इसी तरह नल राज ने एक बार मेरी आँखों के सामने अगनी प्रकट की थी माधवी, उनको अगनी देव का वर्दान है अब मुझे तसली हो गई कि सार्थी, नैशद राजी है माधवी, नैशद राजी है अब माधवी, नैशद राजी हो जाजी है मा बेटा कान है तम मैं तुम्हारे साथ खेलने आया हूँ ने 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 मा मा क्या हूँ यह चोरी करने आया था महराज कौन है तू मैं अयुध्या पती का सार्थी हूँ गयात करो इसे आप ये क्या कर रहे हैं ये तो हमारे महमान के साथ आये हैं ये भी हमारे महमान है महमान को माफ करना यही हमारा बडपन है जाने दो इने ठीक है तुमारे कहने पर इसे जाने देता हूँ पर महमान को भी महमान की तरह देवी, आप ये पूछने आई हूँ, कि आप महल में चोरी छुपे किसलिए आये थे? महल में चोरी करने? नहीं, चोरी करने नहीं आये थे, पर आप से रहा नहीं गया. इसलिए आप हमारे बच्चों से मिलने आये थे. हमारे बच्चे? हाँ, मुझे पता चल चुका है, कि आप ही मेरे स्वामी हो. पराय पुरुष को पती समझने की भूल करोगी, तो पाप कर बैठोगी देवी. आप पराय नहीं स्वामी, लाख रूप बदलिये, जूट बोलिये, हेर भी सती की नजर और अंतर से बच नहीं सकते. सती और तुम? सती पती नहीं बदला करती देवी दम्यंती? मैं तुम्हारा स्वामी नहीं, तुम्हारा पती तो उसी दिन उसी वक्त मर गया था, जिस दिन तुमने दूसरा पती ढूड़ने के लिए स्वयमवर रचा. हाँ, मैंने ये स्वयमवर रचाया है, मेरे मन पसंद पती को पाने के लिए. मैंने तुम्हारा त्याग किया तुम्हारे भले के लिए, तुम्हें मेरा त्याग किया सामराज्य के लिए, मैंने तुम्हें से नहीं किया और तुम्हें स्वार्थ साधा, अब तुम्हारा और मेरा कोई संबंध नहीं, मैं तुम्हारा पती नहीं और तुम मेरी पत्नी नही तुम्हें तुम्हारा मन पसंद पती मिलेगा कल स्वयमर में देवी आगे क्यों जा रही हो अपने पती के सामने दूसरे के गले में वर्माला डालोगी आप मेरे पती नहीं पती नहीं 15 साल पहले ऐसे ही स्वयमर में तुमने मुझे वर्माला पहनाई थी भूल गई वो वर्माला मैंने नेशद राज को पहनाई थी और आप नेशद राज नहीं दमियंती पर सती को धोखा देना असान नहीं सती दूसरा पती ढूनने निकली हो फिर भी तुम अपने आपको सती कहलाना चाहती हो तुमारे सतीत्वा पर उसी वक्त कलंग लग गया जब तुमने स्वयमर रचाने की इच्छा की तभी तुमारा सतीत्व समाथ हो गया और मेरी विजय हो गई भूल कर रहे हैं देव मैंने स्वयमर अवश्य रचाया है पर अपने पती को ढूनने के लिए भाबी पर आपने एक भूल की अपने पती को ढूनने के प्रयास में आप ये भी भूल गई कि तीसरे साल का आज आखरी दिन है नलराज अगर फिर से पकड़ा गया तो दुबारा तीन सालों का वनवास भुगतना पड़ेगा तो फिर भाबी नलराज को उसी तरह वनवास में भेज कर दूसरे राजवीर से विवा की इच्छा तो नहीं है न आप ये क्या कह रहे हैं भाई सची कह रहा हूं भाबी फिर भी एगर आप सच्ची हो तो बोलो नलराज कहा है जवाब दो नहीं तो नहीं तो क्या करोगे क्या करूँगा देखो नहीं दमन देख लिया भाबी अगर अपने बच्चे प्यारे हैं तो जवाब दो राज जी के लालच ने तुम्हें इस हद तक पापी बना दिया कि फूल जैसे बच्चों के गले पर शस्त्र रखती है क्यूं अपने भाई को पहचारने की ताकत तुम में नहीं नलराज यहां छुपे हुए वेश में है वो जब तक मेरे दिये हुए वस्त्र को धारन नहीं करेंगे वो अपने असली रूप में नहीं आ पाएंगे होँगे नाग देव पर अगर तम्यंती सची सती होगी तो आपका दिया हुआ वस्त्र पहनने की कोई आवशक्ता नहीं ओ, तो आप सब लोग मेरे सतीत्व की परीक्षा लेना चाहते हैं। तो ये वर्माला खुद ही उन्हें पैचानेगी और जाकर उनके गले में पड़ेगी और उसी पल उनका असली स्वरूप प्रकट होगा। झायंबी पूब मुझा डिदायो सयुक्षाघ डिवी। महासति दम्यांति की। महासति दम्यांति की। जर। माफ करना देवी। मैंने आपको पहचानने में भूल कर दी। हाँ भावी, गलती मेरी ही थी। मुझे माफ कर दो। नल राजन, इसे तो मैंने अपने प्रभाव से वश्मे कर लिया था, पर उस प्रभाव को सती ने सतीत्व से नश्ट कर दिया, मैं अपनी हार स्वी कारता हूँ, और मैं जान गया हूँ कि जब तक आपके जैसी देवियां इस रिष्टी में होगी, तब तक मनुष्य का सामरा जग कभी खत्म नहीं होगा, मैं अब को नमन करता हूँ, नारायन, नारायन, आखिर सती की शक्ती की विजय हुई, शक्ती जीती और कली का प्रभाव पती के चर्णों में पड़ा, ये तो जो नारायन ने नहीं देखा, वो नारद ने देखा, और जो नारद ने देखा, व बोलो सती दम्यंती की, जै, जै मेरी नहीं, जै बोलिये भगवान भोले नाथ की. जै, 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 जै,